एक और बहुत बड़ा नया नोटिस आ चुका है SSC के नए वेबसाइट पर। नोटिस कौन-कौन छात्र लोगों के लिए है, आज के इस वीडियो में आप लोगों को नोटिस दिखाकर कंफ्यूजन दूर कर देने वाला हूं। अब बता दूं, एग्जाम डेट का ऑफिशियली अनाउंसमेंट के साथ साथ आप लोगों का कौन से डेट पर कहां पर एग्जाम होगा, कितना तारीख को, तो 9 दिसंबर को एग्जाम होने वाला है। उसके पहले आप लोगों का चेक एग्जाम सिटी का लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। चलिए नोटिफिकेशन को साफ-साफ दिखाता हूं और आप लोगों को अच्छे से समझा देता हूं। SSC का नया वेबसाइट ओपन करिएगा, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। जैसे ही नीचे आइएगा, यहाँ पर नोटिस बोर्ड के सेक्शन में आप लोग देख सकते हैं, कल रात को 29 नवंबर को information regarding the city examination and admission certificate for the candidate of combined Hindi translator examination 2024 paper 1, यानी कि SSC JHT junior Hindi translator का जो फॉर्म फिलअप हुआ था उसका एग्ज़ाम डेट आ चुका है और आप लोगों का एग्ज़ाम कौन से शहर में कौन से तारीख में, तो उसका लिंक एक्टिवेट हो गया है। कैसे चेक करना है उसके लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं, क्लिक करते के साथ ही आप लोगों के सामने ऑफिशियल नोटिफिकेशन का जो पेज है वो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, एक्टिवेट हो गया है। ठीक है, यहाँ पर नोटिफिकेशन में साफ-साफ सिंपल सा फंडा यही लिखा हुआ है कि आप लोगों का जो एडमिशन सर्टिफिकेट है डाउनलोड करने के लिए SSC का ऑफिशियली वेबसाइट को विजिट करें, आईडी पासवर्ड से लॉगिन करें, वहाँ ऑप्शन रहेगा डाउनलोड कर लीजिए। अब आप लोगों का एग्जाम डेट चेक करने के लिए दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग ओपन करिएगा, चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले एग्जाम डेट का नोटिस आप लोगों को दिखा देता हूं, इसका पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। सीधा सीधा स्क्रीन पे आप लोग नोटिफिकेशन देख पा रहे हैं। देखिए, combined Hindi translator examination paper 1, only एक दिन एग्जाम होगा 9 दिसंबर को। ठीक है, अब एग्जाम डेट चेक कैसे करना है, चेक करने के लिए जो लिंक है मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जैसे ही ओपन करिएगा, ठीक है, ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। ठीक है, आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा बैठाकर लॉगिन करना है SSC के ऑफिशियली वेबसाइट पे। जैसे ही लॉगिन करिएगा, एप्लीकेशन हिस्ट्री पे जाइएगा, वहाँ जाने के बाद आप लोगों ने अभी तक कौन-कौन सा फॉर्म भरे हैं वो शो होगा, उस पर क्लिक करिएगा और आप लोगों का एग्जाम डेट शो हो जाएगा। चलिए, आशा करता हूँ पूरा डिटेल समझ में आ गया होगा। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। ठीक इसी तरह से हर एक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, फॉलो करके रखें। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आज का मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।